इक्कीसवीं सदी में अधिक जनसंख्या एक अघुलनशील समस्या बन गई है, इसलिए मानवता मंगल ग्रह पर प्रवास करने की योजना बनाती है। हालाँकि, चूँकि लाल ग्रह अभी तक मानव जीवन के लिए उपयुक्त नहीं है, इसलिए पहले उन्हें इसे भू आकार देने की आवश्यकता है, इसलिए वे काई और तिलचट्टे जैसे अन्य सरल जीवन रूपों को भेजकर शुरू करते हैं। वर्षों बाद दो में अपराधी कोमाची और नाना टोक्यो की सड़कों पर बेतहाशा भाग रहे हैं क्योंकि पुलिस उनके पीछे है। वे कुछ मोड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन दुर्भाग्य से पुलिस जल्द ही उन्हें घेर लेती है। उसी समय एक उड़ने वाली कार डॉक्टर को लेकर उनके सामने उतरती है। होंडा, जो अपनी स्वयं की प्रस्तुति देख रहा है कि मंगल ग्रह पर रहने से पहले उन्हें तिलचट्टों को कैसे खत्म करना है। उनके सहायक बताते हैं कि कोमाची और नानाओ को दूसरी डिग्री की हत्या के संदेह में पीछा किया जा रहा है, इसलिए वे अपने प्रोजेक्ट के लिए एकदम सही उम्मीदवार हैं। होंडा जोड़े के पास जाता है और उन्हें एक प्रस्ताव देने के लिए अपनी प्रयोगशाला में ले जाता है। यदि वे सभी तिलचट्टों को साफ करने के लिए मंगल ग्रह पर जाते हैं तो उन्हें अच्छा भुगतान किया जाएगा और उनके अपराध भुला दिए जाएँगे। समस्या यह है कि उन्हें पहले एक जोखिम भरी सर्जरी से गुजरना होगा। कोमाची ने पहले मना कर दिया क्योंकि उसे होंडा पर भरोसा नहीं है, लेकिन नाना तुरंत साइन अप कर लेता है, इसलिए कोमाची उसके साथ रहना स्वीकार कर लेता है। दो साल बाद नाना और कोमाची नामक अंतरिक्ष यान में पूरे दल के साथ मंगल ग्रह के लिए उड़ान भर रहे हैं। कीड़े दो जिन वर्कआउट करने के लिए उत्सुक है और कोमाची से स्पर माँगता है। मैच टाई पर समाप्त होता है, लेकिन जिनका कहना है कि वो शौकिया तौर पर आसान हो गया, फिर उसने हिट करने की कोशिश की। नानो उसने ये कहते हुए उसे ठुकरा दिया कि कोमाची ने उसे मुक्त कर दिया है, लेकिन इचिरो इसे स्वतंत्रता के रूप में गिनने के विचार पर हंसता है। जब ली कीड़े खा रहा होता है, तेजुका चुपचाप सोई हुई मारिया के पास आती है और उसका हाथ चूस कर उसे चौंका देती है, इसलिए मारिया समर्थन के लिए अपने दोस्त ओसाको के पास भागती है। जैसे ही महिलाएँ गुजरती हैं, तोरामा और योशिकाने उनके शरीर को घूरते हैं, इसलिए असुका उन्हें बाहर बुलाती है। तब नानाओ को चालक दल के बारे में कुछ पता चला। तोरामा और योशिकाने याकुजा हैं। असुका एक गंदा पुलिस वाला है। तेजुका एक सीरियल किलर है। मारिया एक अवैध आप्रवासी है। ओसाको किशोरों को शरारती काम करने के लिए डालता है। इचिरो एक हैकर है और ली एक आतंकवादी है। ये देखते हुए कि उसका और कोमाची का चयन कैसे किया गया, उसे आश्चर्य होता है कि क्या होंडा केवल अपराधियों को काम पर रखती है। हालाँकि जिनका कहना है कि वो सिर्फ एक किकबॉक्सर है और सबसे अधिक संभावना है कि उन्हें इसलिए चुना गया क्योंकि उन सभी को पैसे की सख्त जरूरत है। उस समय कैप्टन दोजिमा और लेफ्टिनेंट मीना सभी को उनके स्थान पर भेज देते हैं क्योंकि वे आने वाले होते हैं। लैंडिंग सुचारू रूप से चलती है और जब वे बाहर देखते हैं तो उन्हें पता चलता है कि मंगल अब लाल नहीं है। टेराफॉर्मिंग प्रक्रिया के कारण ये पृथ्वी जैसा दिखता है। मीना ने एक शक्तिशाली रसायन के साथ एक उपकरण लॉन्च किया जो तिलचिट्टों को मार देगा और दोजिमा क्षेत्र का पता लगाने और उन्मूलन प्रक्रिया काम कर रही है, इसकी जाँच करने के लिए समूह को विभाजित करती है। जब असुका को योशिकाने के साथ जोड़ा जाता है तो वह दोजिमा से कहती है कि वो याकुजा के साथ काम करने से इनकार कर देती है और इसके बजाय इचिरो के साथ मिलकर काम करने के लिए कहती है।
योशिकाने का अपमान किया जाता है, लेकिन दोजिमा संघर्ष से बचने के लिए बदलाव को स्वीकार कर लेती है। चालक दल के जाने के बाद दोजिमा एक ड्रोन भेजता है जो बग्स एक को ढूंढता है, जो 10 साल पहले जापान द्वारा गुप्त रूप से भेजा गया एक जांच था। कैप्टन जांच दिखाने के लिए होंडा से संपर्क करता है और उसे बताता है कि अब तक चीजें अच्छी चल रही हैं, इसलिए होंडा उत्साहित हो जाती है क्योंकि यदि मिशन सफल होता है तो उसके पास दुनिया को नियंत्रित करने की तकनीक होगी। इस बीच विभिन्न टीमें पहले से ही खोजबीन कर रही हैं और जिनको लगता है कि यह अजीब है कि उन्हें अभी तक एक भी मृत तिलचट्टा नहीं मिला है। वो और मारिया चलते रहते हैं, लेकिन जब वे कुछ चट्टानों के आसपास चलते हैं तो उन्हें चट्टानों के झटके लगते हैं। पास ही तीन अजीब जीव गदाएं लेकर खड़े हैं। दोनों तुरंत छिप जाते हैं, भ्रमित महसूस करते हैं क्योंकि उन्हें संभावित के बारे में कुछ भी नहीं बताया गया था। मंगल ग्रहवासी। वहां से कुछ ही दूरी पर कोमाची और नानाओ को भी इनमें से एक जीव मिलता है। कोमाची इसके साथ संवाद करने की कोशिश करता है, लेकिन अचानक प्राणी नानाओ पर हमला करता है और उसकी गर्दन काट देता है। शरीर को गिराने के बाद ये तेज गति से भाग जाता है। उसी समय जिन उन्हें ढूंढता है और उन्हें सूचित करता है कि प्राणियों ने असुका को भी मार डाला है। पूरा दल जहाज पर वापस आ गया और नानाओ के शरीर को मेडिकल खाड़ी में छोड़ने के बाद वे दोजिमा से भिड़ गए, जो हमेशा से सच्चाई जानता था। मानवता ने 500 साल पहले तिलचिट्टों को मंगल ग्रह पर भेजा था और इस दौरान वे अंतरिक्ष से विकिरण और अन्य चरम स्थितियों के कारण तीव्र गति से विकसित हो रहे हैं। चालक दल ने जिन प्राणियों को देखा, वे वास्तव में तिलचट्टे हैं, जो अब मनुष्यों से भी अधिक शक्तिशाली हैं और सरकार ने उन्हें टुरोफॉर्मा कहा है। चालक दल धोखा दिए जाने से क्रोधित है, लेकिन उसी समय होंडा एक होलोग्राम के रूप में सामने आती है। वह हर किसी को याद दिलाता है कि उन्होंने पैसे के लिए खुद को बेच दिया था और आने से पहले उनकी सर्जरी हुई थी, जो सिर्फ इसलिए नहीं की गई थी ताकि वे मंगल ग्रह पर सांस ले सकें। ये पता चला है कि इस प्रक्रिया में उनके जीन में बग डीएनए डाला गया है जो उन्हें मिशन को पूरा करने के लिए महाशक्तियां देगा। सभी को तिलचट्टों से लड़ने के लिए कहने के बाद होलोग्राम गायब हो जाता है। बाद में दोजिमा बताते हैं कि शक्तियों को सक्रिय करने के लिए उन्हें बग सेल एक्टिवेटर के साथ खुद को इंजेक्ट करना होगा। शरीर उत्परिवर्तन करेगा, लेकिन ये केवल कुछ मिनटों तक ही रहेगा और जब तक वे इसका अत्यधिक उपयोग नहीं करेंगे तब तक वे सामान्य स्थिति में लौट आएंगे। यदि वे ऐसा करेंगे तो वे मर जाएंगे। डोजिमा सारी जानकारी चालक दल के सदस्यों को भेजता है, जो सीधे उनके दिमाग से जुड़ती है और तेजुका को लगता है कि यह मजेदार लगता है। क्रू के बाकी सदस्य खुश नहीं हैं और मीना जानना चाहती है कि दोजिमा ने कुछ क्यों नहीं कहा, इसलिए उसने बताया कि उसके पास इसे गोपनीय रखने के आदेश थे। कुछ चालक दल के सदस्य पृथ्वी पर वापस जाना चाहते हैं, लेकिन उस समय कंप्यूटर उन्हें सचेत करता है कि तिलचट्टे जहाज के पास आ रहे हैं। ली ने सुविधा से बाहर जाकर उसे लड़ने के लिए कहा, एक बार जब वे यहाँ काम पूरा कर लेंगे तो वे वापस जा सकते हैं और सरकार से बदला लेने के लिए अपनी नई शक्तियों का उपयोग कर सकते हैं। जब ली बाहर जाता है तो अन्य लोगों को पता चलता है कि उसने मध्य पूर्व में लड़ाई लड़ी थी और उसे अमर भगवान ली का उपनाम दिया गया था, इसलिए जीवित रहने के बाद उसके लिए तिलचट्टों का कोई महत्व नहीं होना चाहिए।
एक बार बाहर जाने पर ली ने खुद को एक्टिवेटर का इंजेक्शन लगा लिया, जिससे उसे बॉम्बार्डिया बीटल की शक्तियाँ मिल गईं। ये बग एक छोटा जेट बनाने के लिए रसायनों को मिलाता है जो एक फ्लेमेथ्रोवर का अनुकरण करता है। ली का शरीर मानव और भरिंग के मिश्रण में बदल जाता है और फिर एक तिलचट्टे से लड़ना शुरू कर देता है, प्राणी के समान गति और ताकत के साथ हमलों का आदान प्रदान करता है। चूँकि तिलचट्टा नीचे नहीं जाएगा, ली अपनी नई शक्ति का उपयोग करता है और प्राणी पर शक्तिशाली आग की लपटें चलाता है, जिससे वह बुरी तरह जल जाता है। पहले तो ऐसा लगता है कि वह जीत गया, लेकिन जल्द ही रोच ठीक हो जाता है और तुरंत ली को मार देता है। उसी समय एक और कॉकरोच अंतरिक्ष यान के ऊपर कूदता है और उसे तोड़ने के लिए अल्ट्रा टेम्पर्ड ग्लास पर अपने सिर से वार करना शुरू कर देता है। फिर वह अंदर आता है और तुरंत चालक दल के दो सदस्यों को मार देता है, इसलिए डोजिमा अपना इंजेक्शन लेता है और दक्षिण अमेरिका से पैरापोनेरा चींटी के जीन प्राप्त करता है। ये कीड़ा अपने वजन से सौ गुना अधिक वजन उठा सकता है और इसका डंक इतना दर्दनाक होता है कि गोली लगने जैसा महसूस होता है। इस ताकत की बदौलत डोजिमा आसानी से कॉकरोच को फर्श पर पटक देती है, जिससे वह मर जाता है। दुर्भाग्य से कंप्यूटर जहाज की ओर आ रहे कॉकरोचों की एक पूरी भीड़ का पता लगाता है। ओसाको को आश्चर्य होता है कि तिलचट्टे उन्हें क्यों मारना चाहते हैं और मारिया बताती है कि ऐसा इसलिए है क्योंकि वे उन्हें भी मारना चाहते हैं क्योंकि उसे याद है कि सबसे पहले उसने एक तिलचट्टे को देखा था और सिर्फ इसलिए उसे मार डाला था। अधिकांश दल पृथ्वी पर वापस जाने के लिए। हालांकि मीना को पता चलता है कि नियंत्रण कक्ष खराब है और बैकअप सिस्टम भी काम नहीं करता है। डोजिमा तुरंत एक योजना लेकर आती है। टीम बग्स एक के पास जाएगी और बग्स दो को ठीक करने के लिए सभी आवश्यक हिस्से लाएगी, जबकि वो तिलचट्टों से लड़ने के लिए रहेगा। मृत प्राणी के फेरोमोन का उपयोग करके वो अन्य सभी तिलचट्टों को आकर्षित करेगा ताकि टीम सुरक्षित रूप से यात्रा कर सके। कुछ लोग रुकना चाहते हैं और कप्तान की मदद करना चाहते हैं, लेकिन इचिरो उन्हें जाने के लिए कहता है क्योंकि वह ही रुकेगा। जैसे ही तिलचट्टे जहाज पर चढ़ना शुरू करते हैं, टीम बाहर निकल जाती है, लेकिन कोमाची पहले नानाओ से मिलने के लिए रुकता है और वादा करता है कि वो उसके लिए वापस आएगा। जाने से पहले उसने देखा कि उसके मुंह से कुछ अजीब सी बातें निकल रही हैं। टीम रोवर के अंदर पहुंच जाती है और क्योंकि उसे तिलचट्टों की भीड़ के बीच से यात्रा करनी होगी, तेजुका स्वयंसेवकों से लड़ने के लिए तैयार है। वो अपना इंजेक्शन लेता है और रोव बीटल का डीएनए प्राप्त करता है, जो दुश्मन पर गैस के गोले दाग सकता है और फिर बड़ी तेजी से भाग सकता है। मीना दरवाज़ा खोलती है, वहां बहुत सारे तिलचट्टे इंतजार कर रहे हैं, इसलिए तेजुका वाहन की छत पर चढ़ जाता है और उन पर गैस छोड़ता है, जिससे रोवर के सुरक्षित रूप से भागने का रास्ता खुल जाता है। जहाज पर वापस इचिरो को इंजेक्शन मिलता है और तिलचट्टों के घुसने के ठीक समय पर वो अपना रूप बदल लेता है। हालांकि जब डोजिमा लड़ता है, इचिरो छिपने के लिए भागता है। अधिक से अधिक तिलचट्टे आते रहते हैं और जैसे जैसे डोजिमा लड़ता रहता है, उसे वह दिन याद आता है जब होंडा ने उसे भर्ती किया था।
उस समय डोजिमा ने एक वरिष्ठ को मुक्का मारकर अपना करियर लगभग बर्बाद कर दिया था, लेकिन होंडा ने उसे मंगल ग्रह से एक अंडा वापस लाने के बदले में फिर से कप्तान बनने की पेशकश की। अंततः लड़ने के लिए तिलचिट्टे बहुत अधिक हो गए, इसलिए इचिरो ने पूरे जहाज़ को सील कर दिया और बंद दरवाजे से कुछ तिलचिट्टों को कुचल दिया। फिर वह जहाज़ के अंदर से ऑक्सीजन को बाहर निकाल देता है, जिससे अंदर मौजूद सभी तिलचट्टे जल्द ही दम घुटने से मर जाते हैं। कुछ ऐसे हैं जो लड़ाई जारी रखने में कामयाब होते हैं और डोजिमा उनके खिलाफ जाना कभी बंद नहीं करता है, लेकिन अंततः हवा की कमी उसे और इचिरो को भी बाहर कर देती है। इस बीच जिन ने कोमाची से नानाओ के साथ उसके रिश्ते के बारे में पूछा और कोमाची सोचता है कि जिस दिन उन्हें भर्ती किया गया था उस दिन क्या हुआ था। अपनी मां को खोने के बाद नानाओ अपने सौतेले पिता के दुर्व्यवहार का शिकार हो गई, जिसने उसे पैसे के लिए शरारती सेवाएँ देने को कहा। एक शाम कोमाची ने उसे मारते हुए पाया। नानू और उसके बचाव में आए, आसानी से उस लड़के को निहत्था कर दिया और दो अच्छे प्रहार किए। उस आदमी को कोई परवाह नहीं थी क्योंकि नानू अभी भी कानूनी तौर पर उसका था, लेकिन जब उसका ध्यान भटका तो नानू ने उसके द्वारा गिराए गए चाकू को पकड़ लिया और उस पर वार कर दिया। अपनी प्रेमिका की रक्षा करने की चाहत में कोमाची ने तुरंत उससे चाकू ले लिया और उस आदमी पर कई बार वार किया ताकि ऐसा लगे कि उसने ऐसा किया है। वर्तमान में कोमाची ने जिनसे पूछा कि वो मंगल ग्रह पर क्यों आए, और जिन ने बताया कि उनके पास कुछ भी नहीं बचा है क्योंकि उनके एकमात्र दोस्त की बीमारी से मृत्यु हो गई थी। उस समय रोवर के अंदर की टीम को कुछ विशाल चीज अपनी ओर आती हुई दिखाई देती है, लगभग एक विशाल सुनामी की तरह, लेकिन वास्तव में ये कॉकरोचों की एक विशाल लहर है। मीना ने रोवर को लहर के माध्यम से धकेल दिया क्योंकि तेजुका ने गैस छोड़ना जारी रखा, जिससे बहुत सारे तिलचट्टे खिड़कियों से टकरा गए। रोवर सुरक्षित रूप से आगे निकल जाता है और वे जश्न मनाते हैं, लेकिन दुर्भाग्य से फिर उन्हें एक दूसरी और बड़ी लहर आती हुई दिखाई देती है। चूँकि तेजुका इसे अकेले नहीं संभाल पाएगी, इसलिए मारिया और ओसाको भी बदलाव के लिए इंजेक्शन लेते हैं। ओसाको को ओकिनावा से हॉडशेल वीविल की शक्तियां मिलती हैं, जिसका शेल इतना कठोर होता है कि एक हाथी भी इसे कुचल नहीं सकता है। मारिया एक इंद्रधनुषी हरिन भरिंग है, जिसके पास एक अविश्वसनीय छलावरण खोल है जो दुश्मन को धोखा देता है। एक बार जब वे उत्परिवर्तित हो जाते हैं तो दोनों महिलाएँ छत पर तेजुका से जुड़ जाती हैं और उसके लिए ढाल के रूप में कार्य करती हैं। इससे रोवर को आगे बढ़ने में मदद मिलती है, लेकिन लहर को पार करने के बाद वाहन पलट जाता है और दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है, जिससे सभी लोग अंदर बाहर हो जाते हैं और तीनों जमीन पर गिर जाते हैं। अचानक रोवर अपने आप ऑटो पायलट चालू कर देता है और तीनों को पीछे छोड़कर दूर चला जाता है। तिलचट्टे जल्द ही उन्हें घेर लेते हैं और कुछ ही सेकंड में बिना किसी दया के उन तीनों को मार डालते हैं। कुछ क्षण बाद टीम जागती है और उन्हें पता चलता है कि वे बग्स एक पर हैं, इस बात से अनजान कि पास में एक ड्रोन उन्हें देख रहा है। टोरामाओ और योशिकाने प्रवेश द्वार की सुरक्षा के लिए बाहर रहते हैं, जबकि अन्य जाँच करने के लिए जहाज में प्रवेश करते हैं। लेकिन जब मीना डायग्नोस्टिक चलाने की कोशिश करती है तो वे ये जानकर चौंक जाते हैं कि जहाज का कंप्यूटर पृथ्वी पर किसी को डेटा संचारित कर रहा है।
उसी समय, उन्होंने गोलियों की आवाज़ सुनी और बाहर भागे और पाया कि योशिकाने और तोरामाओ मारे गए हैं। योशिकाने एक गोताखोरी करने वाला भरिंग था और टोरामाओ एक छछूंदर, लेकिन उन्हें कभी भी पानी के नीचे और भूमिगत खोज करने के लिए अपनी क्षमताओं का उपयोग करने का मौका नहीं मिला। अचानक तिलचित्तों का एक झुंड छिपकर बाहर आता है, जिससे पता चलता है कि वे जानते हैं कि बग्स एक से लिए गए हथियारों का उपयोग कैसे करना है। समूह में वापस, कोमाची ने फैसला किया कि उन्हें लड़ना होगा और जापान से एशियाई विशाल हॉर्नेट में बदलने के लिए एक इंजेक्शन लेना होगा, जो कि सबसे अधिक वार्षिक आकस्मिक मौतों वाला बग है। ये बिना किसी चेतावनी के हमला करता है और मधुमक्खियों के विपरीत, ये बार बार डंक मार सकता है। इन शक्तियों के साथ, कोमाची आसानी से तिलचिट्टों के शरीर में छेद कर देता है, जिससे वे बिना किसी परेशानी के मर जाते हैं। जल्द ही जिन ने मदद करने का फैसला किया और एक प्रवासी टिड्डी बनने के लिए इंजेक्शन लिया, जिसके पास बग दुनिया में सबसे शक्तिशाली पैर हैं, जो नब्बे मंजिल तक ऊँची छलांग लगाने में सक्षम है। जैसे ही वो पूरी तरह से लात मारकर तिलचिट्टों को मारता है। मीना विशाल एशियाई मंटिस में बदल जाती है, जिसके हंसिया के आकार के पैर होते हैं जो हर चीज़ को काट देते हैं। एक साथ काम करते हुए वे सभी तिलचिट्टों को मारने में कामयाब हो जाते हैं, लेकिन जैसे ही कोहरा छटता है, वे पास में एक पिरामिड देखकर चौंक जाते हैं। इस बीच एक तिलचट्टा दूर से बग्स दो को देख रहा है। अचानक उसे पता चलता है कि वो बोल सकता है और उसके पास एक फ़ोन है, जिसका उपयोग वो होंडा को कॉल करने और उसे सब कुछ बताने के लिए करता है जिसकी योजना बनाई जा रही है। होंडा उसे सलाह देती है कि अगर वह रूपांतरित होता है तो कोमाची से दूर रहे क्योंकि उसका बग खतरनाक है। लटकने के बाद कॉकरोच जहाज़ के अंदर जाता है और डोजिमा पर बंदूक तानने से पहले उसे कैप्टन कहकर बुलाता है और ऑक्सीजन को फिर से सक्रिय कर देता है। जब डोजिमा को आश्चर्य होता है कि क्या हो रहा है तो प्राणी का शरीर दो भागों में विभाजित हो जाता है और अंदर एक उत्परिवर्तित असुका दिखाई देता है। वो एक पन्ना तिलचट्टा ततैया है, जिसका डंक उसे तिलचिट्टों के दिमाग को नियंत्रित करने की अनुमति देता है। जब वह मारे जाने वाली थी तो उसने प्राणियों के साथ छेड़छाड़ की और उन्हें एक दूसरे से लड़ने पर मजबूर कर दिया। ये पता चला है कि असुका और इचिरो दोनों होंडा के लिए गुप्त रूप से काम कर रहे हैं। असुका दोजिमा को मारने के लिए आगे बढ़ती है और फिर इचिरो पर कुछ पानी फेंकती है, जिसके उत्परिवर्तन मध्य अफ्रीका के स्लीपिंग चिरनोमिड से आते हैं। ये कीड़ा कभी नहीं मरता क्योंकि जब ये खतरे में होता है तो ये ठहराव की स्थिति में आ जाता है और जागने के लिए इसे केवल पानी की आवश्यकता होती है। एक बार जब इचिरो जाग जाता है तो वो और असुका उस अंडे की जाँच करते हैं जिसे उन्हें होंडा के लिए पुनः प्राप्त करना होगा, जो कि दूसरी पीढ़ी का रोच है। जबकि इचिरो जहाज़ को पुनः सक्रिय करने पर काम कर रहा है। नानू का शरीर उस सफ़ेद डोरे को लगातार जारी कर रहा है। ड्रोन के प्रकट होने से ठीक पहले बग दो की सक्रियता कोमाची और अन्य लोगों द्वारा देखी जाती है, जिसे होंडा द्वारा नियंत्रित किया जा रहा है।
उसने एकत्र किए गए सभी युद्ध डेटा के लिए तीनों को धन्यवाद दिया और खुलासा किया कि जहाज में तोड़फोड़ करने वाला इचिरो ही था। उन्हें दोजिमा की मृत्यु के बारे में बताने के बाद होंडा ने बताया कि बग एक का पॉड पृथ्वी पर लौट आया और अपने साथ एक तिलचिट्टे का सिर लेकर आया। उन्होंने सरकार से संपर्क करके तिलचिट्टों को सुपर सैनिकों के रूप में उपयोग करने की संभावना की पेशकश की और उन्हें अपराधियों के साथ प्रयोग करने की अनुमति मिल गई क्योंकि नियमित अंतरिक्ष यात्रियों में नैतिकता थी। असली मिशन हमेशा अंडे को पुनः प्राप्त करना रहा है, तिलचिट्टों को मारना नहीं। उन्होंने जो पिरामिड देखा, उसे आनुवंशिक स्मृति द्वारा समझाया गया है, पर तिलचिट्टे एलियंस हैं जिन्होंने आगे बढ़ने से पहले मानवता का उपयोग किया था। मंगल उन जीनों द्वारा निर्देशित है। उस पल में इचिरो जाने के लिए तैयार हो जाता है क्योंकि उसे याद आने लगता है कि उसने अपने मिशन को क्यों स्वीकार किया। उसके बहुत सारे भाई बहन और एक बीमार माँ थी, लेकिन वे गरीबी में रहते थे। इचिरो महत्वपूर्ण शोध पर काम कर रहा था जिसे वह बाद में अपने प्रोफेसर की सिफारिश से बेच सकता था और अमीर बन सकता था। दुर्भाग्य से, प्रोफेसर ने इचिरो को ऐसा दिखाने के लिए तैयार किया कि उसने किसी सहकर्मी पर हमला किया है, इसलिए उसे निष्कासित कर दिया गया। दूसरी ओर, असुका सत्ता के लिए इस परियोजना में शामिल हुई। अचानक अंडा जल्दी फूटना शुरू हो जाता है, जिससे दो कॉकरोचों को जन्म मिलता है। असुका उन्हें नियंत्रित करने के लिए अपनी शक्ति का उपयोग करने की कोशिश करती है, लेकिन ये काम नहीं करता है क्योंकि ये दूसरी पीढ़ी और भी अधिक विकसित है। जैसे ही बग्स दो शुरू होता है, जीव आसानी से असुका को मार देते हैं और मदद के लिए अन्य तिलचट्टों को बुलाते हैं। जल्द ही जमीन पर मौजूद सभी तिलचट्टे अपने पंख छोड़ देते हैं और जहाज की ओर उड़ जाते हैं, जिससे उसमें खराबी आ जाती है। जैसे ही इंजन में विस्फोट होता है, अंदर के तिलचट्टे इचिरो पर हमला कर देते हैं, जो तेजी से खुद को स्थिर अवस्था में प्रवेश करने के लिए इंजेक्शन लगाता है। बहुत सारे झटकों के बाद बग्स दो निकट दुर्घटनाग्रस्त हो गया। कीड़ी एक और तिलचिट्टे टिकड़ी पर हमला करते हैं, जो तुरंत वापस लड़ने के लिए रूपांतरित हो जाते हैं। पहले तो ये ठीक चलता है, लेकिन फिर अंडे से विकसित तिलचट्टे लड़ाई में शामिल हो जाते हैं और अधिक तेजी से और जोरदार तरीके से हमला करते हैं। मीना जल्द ही अपनी ही बांह से मारी जाती है, इसलिए जिन खुद को दूसरी खुराक का इंजेक्शन लगाता है जिससे वो और अधिक बग जैसा दिखने लगता है। कोमाची भी ऐसा ही करता है और अब लड़ाई अधिक निष्पक्ष हो गई है, जिससे दोनों व्यक्ति बहुत सारे तिलचट्टों को तेजी से मार सकते हैं। जिन ने तीसरी खुराक लेने का फैसला किया और पंख विकसित किए, जिससे वो आकाश में तिलचिट्टों से लड़ सके और उन्हें जहाज से तोड़ सके। दुर्भाग्य से तिलचट्टे आते रहते हैं और लोग थकते जा रहे हैं। कोमाची की चेतावनियों को नजरअंदाज करते हुए जिन अधिक खुराक लेता है, जो उसे बाद में दोबारा इंसान नहीं बनने देगा। वो विकसित तिलचिट्टों में से एक पर हमला करता है और उसके पेट पर पैर से वार करता है, फिर लात मारकर उसका सिर धड़ से अलग कर देता है। हालांकि वह भी अपनी सीमा तक पहुंच गया है, इसलिए वह थककर जमीन पर गिर जाता है। कोमाची जिन के शरीर की रक्षा करने के लिए दौड़ती है, लेकिन दूसरा विकसित तिलचट्टा उसके डंक को पकड़ लेता है और उन दोनों को तोड़ देता है, इसलिए अब कोमाची के घूंसे कुछ नहीं कर पाते हैं। जब ऐसा लगता है कि सब कुछ खत्म हो गया है, तो अचानक एक जादुई चमकता हुआ प्राणी उनकी ओर उड़ता हुआ दिखाई देता है और पूरे क्षेत्र में चमकती धूल फैलाना शुरू कर देता है। पता चला कि यह नानाओ है, जो रेशम कीट पतंगे में बदल गया है।
उसके पास खस्ता पतंगे के तराजू में आग लगाने की शक्ति है, जो जल्द ही एक धूल विस्फोट पैदा करेगी। जिन बताते हैं कि यह उन्हें बचाने के लिए एक बलिदान है, इसलिए कोमाची नानाओ से विनती करने की कोशिश करती है कि वो ऐसा न करें, इस हद तक कि उसके पंख विकसित हो जाएं और वो उसके पास उड़ने लगे। उसी समय एक कॉकरोच उस पर गोली चलाता है और धूल उड़ाता है, जिससे एक बड़ा विस्फोट होता है। जैसे ही सभी तिलचट्टे मरने लगते हैं, जिन उड़ जाता है और समय रहते कोमाची को बचा लेता है, लेकिन नानाओ फिर से मर जाता है। विस्फोट से कीड़े भी हिल जाते हैं और इचिरो के चेहरे पर झरने का एक गिलास गिर जाता है, जिससे वह जाग जाता है। उसके पीछे एक तिलचट्टा है जो हमला करने वाला है, लेकिन इचिरो को अपनी मां से किया गया वादा याद है और वह जीवित रहने के लिए उस प्राणी को बेरहमी से मार देता है। आखिरकार जिन अब उड़ नहीं सकता और दोनों व्यक्ति जमीन पर गिर जाते हैं। जब कोमाची जागता है तो देखता है कि जिन पूरी तरह से एक कीट में बदल गया है, लेकिन वो अभी भी उड़ सकता है। बात करना, जिन ने कोमाची को उसके बिना पृथ्वी पर जाने और नानाओं के बलिदान का सम्मान करने के लिए जीवित रहने के लिए कहा। उस समय कोमाची देखता है कि कुछ तिलचट्टे जीवित बचे हैं, जिनमें एक विकसित तिलचट्टा भी शामिल है, लेकिन वे काफी कमजोर हैं। कोमाची विकसित कॉकरोच को मुक्का मारता है, लेकिन उसे मारने के बजाय वह उसे जाने देने का फैसला करता है। बाद में कोमाची जहाज में प्रवेश करती है और उसे पता चलता है कि इचिरो अभी भी जीवित है। वह उसे गद्दार कहता है और उस पर हमला करने की कोशिश करता है, लेकिन इचिरो बंदूक निकाल लेता है और एक तिलचट्टे को मार देता है जो कोमाची को मारने वाला होता है। युद्धविराम पर पहुंचकर दोनों को एस्केप पॉड मिल जाता है और वे वापस पृथ्वी पर उड़ जाते हैं। तिलचट्टे उनके पीछे जाना चाहते हैं, लेकिन विकसित तिलचट्टे उन्हें रोक देते हैं। इस बीच पृथ्वी पर होंडा ने नोटिस किया कि इचिरो ने पूरी दुनिया में सच्चाई प्रसारित करने के लिए उसके सिस्टम को हैक कर लिया है। हालांकि होंडा को उसकी परवाह नहीं है, वो बस कुछ समय के लिए छिप जाएगा और फिर अपना विचार बेचने के लिए दूसरी सरकार ढूंढ लेगा। उसके सहायक को अचानक पता चलता है कि वो हमेशा से जापानी सरकार के लिए काम कर रही है और उसे गोली मारने की कोशिश करती है, लेकिन होंडा के पास एक सुरक्षात्मक बाधा है जो गोली को रोक देती है। फिर वो एक यांत्रिक मकड़ी फेंकता है जो उसे मार देती है। अंतरिक्ष यान में इचिरो मिशन में शामिल सभी लोगों को बेनकाब करने की कसम खाता है, जबकि कोमाची का कहना है कि वो उनके दल के लिए कब्रें बनाएगा और फिर मंगल ग्रह पर वापस आएगा। सदस्यता लेना और सूचनाएं चालू करना सुनिश्चित करें ताकि आप इस तरह के और वीडियो देख सकें। देखने के लिए धन्यवाद।